नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। Dictation UPSI UPASI exam को ध्यान में रखते हुए बोला जाएगा। पाँच सेकंड में रेडी हो जाइए। आत्मनिर्भर व्यक्ति की ही ईश्वर सहायता करता है। आत्मनिर्भरता ही लोगों को गौरव और महत्व प्रदान करती है। सरकारी कानूनों द्वारा सामाजिक बंधनों में किसी प्रकार का संशोधन नहीं हो सकता। व्यक्ति अपने ही प्रयत्न और चेष्टा से स्वयं में तथा समाज के बंधनों में संशोधन कर सकता है। सही दिशा में प्रत्येक सामाजिक परिवर्तन के लिए भी आत्मनिर्भरता ही फलप्रद है। बर्बरता की पहली सीढ़ी से सभ्यता की अंतिम सीढ़ी तक युद्ध मनुष्य जाति का साथ देता है। मनुष्य अपनी संकीर्ण स्वार्थ भावना का पहला अभिनंदन इसी से ही करता है। लोकगत परार्थ भावना की अंतिम आराधना भी इससे करने जा रही है। समय के आगे बढ़ने के साथ ही उसकी पत्थर की भारी तलवार, लकड़ी, लोहे और इस्पात के बनते बनते अब पहले से कई गुना अधिक भयानक अस्त्र में परिणत हो गई। दूर के शत्रु को भेदने वाले कम तीक्ष्ण बाण मशीन गन के पूर्वज बन बैठे। इतने युगों में मानव जाति ने केवल अनेक प्रकार के वस्त्राभूषणों से अपने को सजाना, ऊंची ऊंची गगनचुंबी अट्टालिकाओं में बसना, अनेक प्रकार के अप्राकृतिक सुस्वादु व्यंजनों से शरीर को पालना, जाति, वर्ण, देश, राष्ट्र आदि की दीवारें खड़ी करना, अपने मार्ग में बाधा पहुंचाने वाले व्यक्ति की प्रत्येक सांस को विषाक्त कर देने वाले अनेक उपाय खोज निकाले हैं।
आज के विज्ञान ने उनकी प्रत्येक संहार कल्पना को पार्थिक रूप दे दिया है। प्रत्येक उठने वाली इच्छा को धरती से बाँध दिया है और प्रत्येक निष्ठुर प्रयत्न को साधारण सिद्धि में परिवर्तन कर दिया है। परिणाम वही हुआ जो होना था। युद्ध की मानव जाति के इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। मनुष्य ने अपने स्वार्थ पूर्ति का आरंभ ही युद्ध से किया था और परमार्थ की इच्छा को भी वह युद्ध से ही पूरा करना चाहता है। समय के साथ साथ मनुष्य ने घातक हथियार बना लिए हैं और अपनी रक्षा के लिए वह विलासितापूर्ण ज़िंदगी के लिए अनेक साधन जुटाए हैं। मनुष्य ने अपनी वर्ण, जाति, देश और राष्ट्र आदि की दीवारें खड़ी कर ली हैं और विज्ञान के सहयोग से अनेक विनाशक उपाय खोज निकाले हैं और मनुष्य विनाश की ओर अग्रसर है। राष्ट्रीय जागृति तभी ताकत पाती है, तभी कारगर होती है जब उसके पीछे संस्कृति की जागृति हो। और यह तो आप जानते ही हैं, किसी भी संस्कृति की आत्मा उसके साहित्य में अर्थात उसकी भाषा में है। इसी बात को हम यूँ कह सकते हैं कि बिना संस्कृति के राष्ट्र नहीं, बिना भाषा के संस्कृति नहीं। कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने भाषा के लिए नियम ही ज़्यादा बनाए, उसे बांधा ही, उसमें जान नहीं फूंकी, इसलिए बड़ी बात नहीं की। 443 वर्ड हैं, पाँच मिनट दस सेकंड में कंप्लीट किए गए हैं। आप लोगों की अलग अलग स्पीड की डिमांड होती है। कुछ लोग कहते हैं सर अस्सी पे बोलिए, कुछ कहते हैं पचासी पे बोलिए, कुछ कहते हैं थोड़ा और नब्बे सौ पे ले जाइए। तो मैं कोशिश करूँगा four fifty word approx five minute five ten five twenty तक ही बोल डालूँ, ठीक।
इससे और भी ज़्यादा स्पीड चाहिए तो भी आप कमेंट करिए, उतना भी फास्ट करके बोलूँगा, या एक 80 पे बोल के एक 90 पे सीधे बोल दी जाए। तो आपके जैसे सजेशंस होंगे वैसे फ्यूचर में काम होंगे। ठीक, वीडियो अच्छा लग रहा है, ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अपना जो सब्सक्राइबर बेस है वो बहुत कम है, लाइक तो बहुत ही कम आते हैं। ठीक, तो इसमें आपकी हेल्प चाहिए। ठीक, बस, थैंक यू वेरी मच।